आप सोभी साथकों का स्वागत है मैं अर्विन सकसिना बोलों साधना जगत के रहस्यों प्रतात्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रतेख वीडियो को देखें और इसमें दीगों प्रतेख प्लिस्ट को भी देखें अब यह बहुत ही एक महतुपूर्ण वीडियो है और इसका जो टैटिल है वो है पिशाच्यों राक्षसों का विखंडन कपट इंसा का अंत अथर्वेर समिता तो मैं इसमें कुछ आपको ऐसी महतुपूर्ण जान करी दूँगा जो कि प्रत्यक साधा के लिए बहुत ही महतुपूर्ण है जो चाहता है कि मैं निश्टे सारे तत्यों को समझना चाहिए उसमें यह नहीं सोचना चाहिए कि यह मुझे अच्छा लगता है या मुझे अच्छा नहीं लगता है टॉपिक इस तरीके से अगर कोई सोचेगा तो वो साधना के शेत्र में कभी आगे बढ़ भी नहीं पाएगा यहां पे समान दिस्टी स पर रखने को लेगी है हर चीज हमारे लिए जरूरी है जैसे कि जीवन में कितनी चीजें होती है जो कि हमको पसंद नहीं होती लेकिन हमको सामना करना पड़ता है उसी प्रकार थे जो यह टॉपिक्स हैं जो कि प्रिशार्च और राक्षास हो वाले हैं तो कि मैं थर्वे सम चाहते हैं कि मैं वीडियो के लिए बना रहा हूं यह और यह जो घ्रस साधक हैं उनको धानमिर्क्तिक बना रहा हूं सारे टॉपिक्स जहां उसी अनुसार जो है मैंने जो एक तो प्यास करें और इस अबस्वर को गवाई नहीं क्योंकि समय बहुत कम रहता है जीवन में भ ऐसे भी कि किन्तू परंटू और करते हुए कितने सारे दण्दूं में फसते हुए ठोप कितन Pay अचछे होता है कितना जली स्टार्ट लाकande हुज इसधी होते है इतनी जंग अच्छा है बाद में तो जब एज बहुत बढ़ जाती है तो साधना करने की शारेदिक बहुत से ख्रंटाइं भी कम हो जाती ही और उस समय आयू की पता नहीं कितनी रहे यह भी रहता है तो उपस में क्या उपलब्दी हासिल कर लोगे सधना में समय भी तो लगाना पड़ता है डीवन को एक पाट जियसे जैसा होता जाए आगे बढ़ने का उपयोग कर लो सही तरीके से अगर आगे जाने का कोई उपाय ढूढने का उप्रास करेंगा तो एक उसकी जोपी उसकी लिमिटेशन होगी महल बुद्धि उतने ही करेगा उन्हेते कारों से कुछ करने का प्रास करेगा तो उसको हो सकता है कोई सामने दिखने के लिए को उपलब्दिया हो जाएं लेकिन उसका जीवन पूर अनरस्ट हो जाता है और उसके मरने के बाद में विभिनिप्रकार की योनियों में जाना पुड़ता है इसा बाते मैंने बत पूरा जीवन जो नस्ट होता है उसको सभल क्यों नहीं आता है उसके लिए यही सब लासुरी शक्तिया काम कर रहे होती है उसके लिए जो मेरे वीडियो बने 227 नंबर के कली बादावाला देखिएगा असुर असुर वाली प्लेस देखिएगा शायद में राक्षासुदारा क्लीक है 236 नंबर का वीडियो है 237 डंवर्का अने फार्शब का प्रवेश होता है और अनेक प्रखार कि कार जो प्रति दिन करे जाते हैं उसे हो सकता है उनसे बजना चाहिए बहुत सारी सारे जो मेरे पहले होंगे प्लेस्ट में खत्रे जो डैंजर से ट्रैप्स और ट्र प्रवेशना कर बाएंचाओं वागा तो जब सब बाते ने तो उसमें मैंने कुछ उपाई भी बताये हुए थे कई वीडियों के अंदर में कि जैसे सुरक्षा अपनी के निदानवी शक्ति से करी जाए लेकिन वह सुरक्षात्मे को उपाई थे सारे के सारे और उसमें लेकि कि वह शरीर में भी प्रवेशना कर बाएं शक्तियां पैली चीज तो यह समझ लेगी जितना भी खेल हो रहा होता है इस अंसार में जीवन में किसी भी लेविल पर उन दानवी शक्तियों का बहुत बड़ा उसके अंदर योगदान होता है क्योंकि यह उनको समय जो गलत शक्तियों कि दानवी शक्तियों किसके लिए आप वीडियो मेरे देखेंगे दानव 300 नमबर वाला दानव अशुपकर्म दानव गलत शक्ति दानव जो है मुठ मुद्धी दूर का सब शतीर हैससे मैंने बात बताई हुए है दूसरे बात मैंने बताई है कि 294 नमर का वीडियो है उसमें है अपराद कोई वी वक्ति आप अपरादी जनमधाद नहीं होता है कोअई को गरती UNगर अब नहीं होता है वो सारी सारी खेल जो है अद्रश्य दानवी शक्तियों का होता है उनमें से राक्षात पिशास बहुत बलवान शक्तियां होती है इसलिए मैंने कई वीडियों दो बताया भी है कि आज के समय में छोट छोटे उपाय सफल नहीं हो सकते शॉटकट कुछ नहीं है तो इस समय से जो भी प्रवा होंगे उनके लिए भी एक वीडियो में तीन सो तीन नंबर का है जकडन, कमजोरी, विचेनी, भै, निराशा, व्यादिया, चिंता, अनित्रा, कारलोपा है यह उस वीडियो का में है तीन सो तीन नंबर का कि सब जिनके मूल रूप से आप गहराई में कोई भी जाएगा, किसी भी निश्फक्ष हो के जाएगा, पूरी साइंटिफिक वे से पूरी अनलिसिस करेगा है कि फैक्ट्स की और चेक करता हो जाएगा साधनात्मक दिस्टी से मैं बता रहा हूँ तो वो उसको यह लगे गए सारी सारा खेल पिशाचों राक्षासों और दानवी शक्तियों का हो रहा है अब यह बात अगर समय आ रही है तो इनको उपाय भी डूढ़ने चाहिए उपायत में बैसे बहुत सारे बता है वो सब उपाय काम करते हैं लेकर उसी में थे विश्रेश और बहुत प्रभावशाली एक आपको सूक्त बताऊंगा आपको जो अथर्वे समिता से है वो भी जरूरी है इसको करना चाहिए और जो वेदोक्त मंत्र होते हैं यह बहुत ही मूलवान होते हैं और कभी निश्फल नहीं होते हैं बागी और कुछ निश्फल हो जाए लेकिन यह नहीं हो सकते हैं इसके लिए मैंने एक वीडियो बना हुए है वेदा गुरू 29 नमबर का देखेगा उन्तिस नमबर का चालिस नमबर का वीडियो देखेगा वेदेक जीवन कैसे जीए तो बात है समगन में आएगी कि डौमेज में कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ कि जो सूक्त में कुछ जान करी है यह सूक्त में बताना क्यों जा रहा हूँ इत्तो इसमें देखिए कि 10 जो हैं, इस सूप में 10 मंत्र हैं, इसको रीट करना है, दिन में एक बार तो कमस्कम कर लेना है, और आखा जादे पेचैनी लगे, कमजोरी लगे, पेचैनी भै, निराशा इस तरीके से लगे, चिंता लगे, कुछ हो, या जो भी लगे की निमुझ आओर आए जो रक्त पीने वाले पिशाघ हें हैं हम मंत्र रबल दवारा उनको पराजित करते हैं। दूसरा जो भी इसके त्वारे जितने भी जो ये वक्ति इस मंत्रों का अब्यास कर रहा होता है उसको जो देखने मात्र से भी जो हते हैं इनकी शक्तिपग शिर्ण हो दाती है और जो है जो राक्षस उनको बड़ी परशानी होने लग जाती है तीसरे एक मंतर में जुरूर आता है इसमें कि पिशाच जो है हमारी शरीर में प्रविश्ट नहीं हो सकते इस मंतर का जो करने वाले हैं यह बहुत इंपार्टेंट बात है क्योंकि वो सारे बॉड़ी को ले खेलते हैं बॉड़ी में जाके वो समय मैंने बात जो 195 नंबर का राक्षस उनको बख्षन उसमें मास, रक्त, भोजन, अन, पुन्य सुभाव सबका बख्षन करते हैं वो यह नहीं कर सकते तो उससे क्या होता है कि जब यह करने ने करने पाएंगे और फिर जहां पे भी मन चलने होते हैं उस एरिया में भी जहां जहां राक्षस होते हैं उसमें जाते हैं कि अब यहां पे हम अपना बहुत जादे तांड़ाव नहीं कर पाएंगे तो वो भी धीमे धीमे महां से जाने लगते हैं और मैंने कई वीडियो से बताया भी हुआ है अपराद वाले जो वीडियो में 294 नमबर कर जो वीडियो है कि कोई व्यक्ति जनजात अपरादी नहीं होता तो यह क्या करते हैं कि जुकि हो उतो की विग्टि को आपरादी बनाते हैं。 olduğunu एक purpose . अपरादी बनाने कि एक दम से तो नहीं पनाईगे उसको दीमे दीमे करकर बनाएंगे। तो उसको पहले भरष्ट करेंगे। पिर उसके कपत लाएंगें जूसा की खुरे चांपले शम-जूठ बनाएंगे। आगर जिसम कोई वक्तिय अपने घर में कर रहा है तो सुनसे रक्षत होगा। साथ साथ उसके धर में जितने वह भी रहे होंगे, जो भी स्थान, भूमी बहुए, और भावन गहां जो भी होगा, वहां पर भी कहीं भी कोई भी इस प्रकार की राक्षास ही जो शक्तिया होंगे पिशाच होंगे राक्षास होंगे उनको हटना पड़ता है अगर नहीं हटेंगे तो उनको बिनाश हो जागा क्योंकि ये मंत्र बल ऐसा है क्योंकि ये अतर हो जमिता से है यह फेल होने वाला नहीं, यह बहुत अनुबाव करने की बात है, बड़ा प्रभावशाली साधना यह है, लेकिन इसको यह आप इतनी बात को अगर समझ रहे होगे, तो इससे क्या होगा, यह जब आप सीजे सीजे वही बात होगे कि राक्षासों को इससे बहुत कस्थ होने लग जाता है, शाचों को बहुत कस्थ होने लग जाता है, उनको रटने ही पड़ता है, जो शरीर में प्रभेश नहीं कर सकते हैं, कोई काम ही नहीं कर बाएंगे, फिर तो गलत काम दढ़ा इन पाएंगे, उनका जो मूल होता है, जो द्ध्य जो मानवता को अनृस्ट करना तो वह तिर ने नीच्र ने बनाया हुआ है, इस वानन झात आए हुए है। इस वारों के सामरे इतना हो il के लिसा फिप वन दीन में रिधा परति है। हर योग में हर योग में साथ योग से लिए कि ज़िए कि जदने भी योग हैं सारे उगों के अंदर बें घिस्वाव का असुर असुरूट का संक्राम चलता है इस समय चोगी कि कली हो गए यहां पर दान अव जादे हाभी हो गए हैं अब जब इतने हाभी हैं तो आप सोच ल तो भाव को भी हम कम कर सकते हैं इसलिए इसको करना एक तरीके से यह वाला जो मैं आगो सूक्त बता रहा हूं यह सूक्त बहुत ही इंपॉर्टेट शूक्त है और यह सूक्त को प्रत्य ब्रत्य ब्रक्ति को अपने साथ में करना जाए लेकिन यह इस इतनी बात सिसफ़स्ट ह है यह इतना बेवस कर देती है इतना जाएंगी नहीं फिर यह प्रहारक मुद्रा में भी आ सकती है यानि कि प्रहार भी कर सकती है तो इसलिए मैंने बहुत सारे जोसके पहले उपाय बता है उनमें से कुछ विशेश हुआ है आपको बता रहा हूं वो साथ में करने बढ़े है यानि कोई नहीं सुचे कि मैंने बता दिया है कि इस अथरवे समिता में इस सुखत दिया तो उसने कल से शुरू कर दिया अपना तो उसके विपरीद बढ़ भाब भी उसको मिल सकते है तो कि यह जो भी शक्तिया है वो असानी से जो भी अपना कबजा नहीं चोड़ती है है तो इसकी फाउंडेशन की रूप में बता रहा हूं वह जो पर रहे होगे जो इतन लोग वीडियो मेरे लगातर देख रहे होंगे तो वह इस बात को समझेंगे भी तो फाउंडेशन की रूप में मिनित में गर्णपती अथरशीच का पार्ट डेली करना चाहिए गर्ण तो 247 नमर का सूर अतरशीश वाला वीडियो देगेगा इस सूर अतरशीश का पार्ट करना चाहिए यह तीन पार्ट नित्य करने चाहिए इस सब नो डाउन जरू कर ली जाएगा और तो वीकली यानि हफते में एक बार शिव अतरशीश का पार्ट करते रहना चाहिए और 78 नमर का वैदिक सूरक्षा सूक्त यह वीडियो है वैदिक सूरक्षा सूक्त यह कंपल सरी डेली करना चाहिए इसके साथ में इसका कॉम्बिनेशन भी है यह दूनों कर दी जाएंगे तो एक और एक ग्यारा हो जाएंगे तो रक्षा भी होगी और साथ में उनको हटना पड़ेगा ती व्रगती से उनका करना चाहिए निश्काशन जया वो शूरू हो जाएगा जीवन से उनका प्रारम हो जाएगा तो इसके अलावा फिर 156 नंबर का कौन से मंत्र सुने आसुरी शक्तियों से बचावी वीडियो देखेगा इसमें मैंने बताएं कौन कौन से मंत्र से डेली सुनना चाहिए और जो 75 नंबर का है संपूर्ण वैदिक अगनी साथना है क्योंकि यह जो इ जाए वह कौन सा होगा यह मैंने उस बात वीडियों में बताई हुई है क्योंकि यह जो अभी आपको मैंसूफ जाने जा रहा हूं इस तर्वे समिता से जो सुख्त बताने जा रहा हूं उसमें उसके देवता जो अगनी है अब अगनी देवता कि हम साधना नहीं करते और अ संपूर्वादी खगनी साधना दूसरा इस ही में से कुछ नहीं तो अगनी सूख्त का पाट डेली करना चाहिए दूसरा एक धुमावती साधना वाले वीडियो देखिए का आप 155 नंबर का धुमावती साधना रहस से जीवन का नव दिर्माण और 292 नंबर का धुमावती बताइब उसको भी देखना चाहिए और इसको भी इस अपने जीवन में देने का प्रयास करने चाहिए साधना प्रमावती इसके विफ्रीत प्रवाव में कहीं से आने का प्रयास करेजिए शक्ति तो नहीं कर पाएंगी और दूसरें 18-19 नंबर का इंदर वैधिक सूख्त वीडियो देखेगा इसमें मैंने बताया उनका इंद्रवैदिक सूक्त का भी इन डेली पार्ट करना चाहिए यह कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है यह अगर कोई इस बड़े अवरोधों को हटा दे जोगी छोटे-चोटे उपायों से इधर-वदर से नहीं जाने वाले और इनको करा जाए तो यह इनका शीगर विकंडन उनका प्रारम हो जाता है और जैसे इनका विकंडन प्रारम होगा तो जीवन में कहना चाहिए कि जो निकत्यारी होंगी वो भी दूर होती है शारेकिक बार्चिक शम्ताएं जहां वो बढ़ने लगती है यह अपने अमयान जाओ करने की बात होगी और जीवन में इनकी वज़य से जहां जाए जिस जिन पक्षों पर उन्होंने अपना कब्जा जमा रखा होगा उन पर उन पक्षों से जब दूर होने लग जाएंगे तो वहां पर भी उन अती के मार्क खुलते हैं मालिये धन के मार्क पर बना रख करने का तो खुलते हों तो भीमार्यों बात बात होता होगी है तो बीमारिये जाने योजो को सत्वार나μη अर्च्छार्स हो का णो को उसके दवारा जो भी काम करते हैं, जो मन में कपट डालते हैं, इंसा की प्रवती विक्सित करते हैं, वो सब समाप्त होने लग जाती है। यही एक बहुत मुलिवान और प्रवावशाली सुक्त है, जो कि मैं बता रहा हूँ, यह आपको मिलेगा अथरवे समिता के चौथे चैप्टर में मिलेगा, चत्तिसवे नंबर का है, और इसके जो रिशी हैं वो चातान है, उसके देवता सत्योजा अगनी है, इसमें दस मंतर मिलेगे, तो इसको नित्म पार्ट करना जाहिए, इसके साथ में जो मैंने कॉम्बनेशन बताया, वैदिक सुरक्षा सूक्त, उसका वीडियो नमर 70, तो उससे जो होता है, आपने डीवन की समस्चाएं भी स्वाल होती हैं, और जो बहुत बड़े-बड़े अवरोध होते ह जो कि किसी तरह से जानी रहते हैं, और उसको समय भी नहीं आ रहा था, कहां से आते हैं, थोले दिन चानती रहे, फिर कहीं से विपत्ती आ गई, इस सारी प्रक्रिया उसको ये स्टाप कर देगा से, ये इनकी संभावना है, इन मंत्रों की, जो मैं बता रहा हूं, तो क्यों पंदरा दिन हो गया, एक महिना हो गया, दो महिना हो गया, तो जैसे आप उनको धक्यलते जा रहे हैं, उनकी शक्तियों को, वो पीशे हरती चले जाएंगे, ये एक इंपोर्टेंट बात है, और बाखी जो है, इस बात में इधान होने जाहिए, हमको ये मन में रखना चाहि है, पीठना है, इसाब कुछ नहीं है, हमको ये मंतर कर दिया और जिस मंदर में जो जे चीजे आ रही है, वो अगनी देवता है, उसको अपने आप उसको जो भी जहां भी जहां भी इस तरीके से फली भूत करना चाहिए, वो करेंगे, ये एक विश्वात रखना चाहिए, इससे क्या होगा, अपने आप छोगी, जब मन में सुह में महिंसा भी आएगी, हम ये कर दें, किसी को नुकसान कर दें, मार दें, काट दें, तो उससे क्या पुर्ने बहुत नस्ट होते हैं, वो करना नहीं, वो न्यूट्रल लाना है, ये कि मैं एक प्रिकॉशन की बाप ब होता चले जाएगा, और जो अधियात में नतीप होती जाएगी जब इस तरीके बढöd में में दूर होता है, अपने घर में भी बहुत सारी पर्शानिया आ रहे थी आ दो दूर होते हैं, और जीवन में सब होते हैं और हुग। सबस्वार करें वह दोग करना है वह सब्वार करने वाली सादना नहीं है यह बहुत ही बड़ा प्रिकोर्शन मोता रहे हूं इसको कहीं जाके किसी या अपने घर के अलावाव कहीं करने का प्रास नहीं करना है इसको यह बिल्गी एकांत में बैठ के साधनाय करने वाली है तो आशा करता हूँ कि आप सुनों को जानकारी अच्छी लेंगी होगी इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद